हाय एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं gulkand. तो यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ गुलाब के फूल। तो यहाँ पर आपको देसी वाले गुलाब के फूल लेने हैं। तो सबसे पहले तो हम इन फूल की पंखुड़ियों को अलग निकाल लेते हैं, यानी कि जो पेटल्स हैं। तो मैं आपको बता दूं कि gulkand बेहद फ़ायदेमंद होता है। इससे कब्ज की समस्या दूर होती है, आंखों की रोशनी बढ़ती है, मुँह के छालों में आराम मिलता है और ये दिमाग को तेज बनाता है। इसलिए रोज़ाना नियमित रूप से सुबह शाम gulkand का सेवन करना चाहिए और ये शरीर को ठंडा भी रखता है। तो आप इसे बना करके रख लीजिए, आराम से ये दो तीन साल तक ख़राब नहीं होता है। तो चलिए, सबसे पहले तो हमने गुलाब की सारी पेटल्स को अलग निकाल लिया है और यहाँ पर मैंने अलग प्लेट में ली है चीनी। तो चीनी हमें इतनी ज़्यादा नहीं चाहिए होगी, थोड़ी ही चाहिए होगी, फ़िलहाल मैंने ज़्यादा रखी हुई है। अब हमें क्या करना है, थोड़ी सी हाथों में इस तरह से पत्तियाँ लेनी है और थोड़ी सी डालनी है इसमें चीनी, लगभग आधा चम्मच के करीब, एक चम्मच के करीब चीनी डाल करके इनको अच्छे से मसल लेना है। ये देखिए, चीनी जो है स्क्रबिंग का काम करती है, तो काफ़ी अच्छे से जितनी भी पंखुड़ी हैं मसल जाएंगी। तो बस इतना काम आपको कर लेना है। तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं। एक तरीका और भी होता है, तो मैं वो भी आपको बता देती हूँ। अगर आपको लगता है कि ऐसे में टाइम लग जाएगा, वैसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बट फिर भी मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देती हूँ। आप इकट्ठे पंखुड़ियाँ ले लीजिए गुलाब की और उसमें चीनी डालिए और हाथों से इकट्ठे ही मैश कर दीजिए। ये देखिए, कुछ इस तरह से, तब भी ये आसानी से इस तरह से मैश हो जाती हैं। तो आपको जो भी तरीका बेस्ट लगता है आप उस तरीके से इसको कर सकते हैं। तो लीजिए, हमने सभी गुलाब की पंखुड़ियों को इस तरह से मैश कर लिया है और चीनी की क्वांटिटी काफ़ी अच्छी है। अगर आपको लगता है कि कम है तो आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर gulkand बनाने के दो तरीके होते हैं, तो मैं आपको दोनों ही बता देती हूँ। तो सबसे जो पहला तरीका है ये इंस्टेंट है, मतलब इसमें आपको इंतजार नहीं करना पड़ता है, सिर्फ दो मिनट में gulkand बन करके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर हमने सभी पंखुड़ियों को एक पैन में डाला है और गैस को बिल्कुल लो रखिएगा और हल्का सा हम आधा से एक मिनट तक इसको पकाएंगे जब तक कि चीनी मेल्ट नहीं हो जाती है। तो चलिए इसको हम थोड़ा सा पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें मिलाएंगे एक चम्मच सौंफ, जिसको हमने थोड़ा सा दरदरा कूट लिया है। आप सौंफ का पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे gulkand का टेस्ट भी अच्छा आता है, सौंफ काफ़ी फ़ायदेमंद भी होती है। थोड़ा सा हम डालेंगे इलायची का पाउडर, तो इनसे काफ़ी अच्छा टेस्टी gulkand बनता है। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच शहद। शहद या आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। शहद इसलिए डाली जाती है ताकि जब हम gulkand को स्टोर करें तो इसमें क्रिस्टलीकरण ना हो पाए। चीनी की वजह से इसमें क्रिस्टलीकरण हो जाता है, तो आप देखेंगे कि चीनी के सफ़ेद सफ़ेद से दाने इसमें जम जाएंगे। तो शहद की वजह से ये चीज़ नहीं हो पाती है और शहद वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद होती है, इसमें औषधीय गुण पाए जाते हैं, तो इसलिए आप इसको ज़रूर मिलाएँ। तो लीजिए, हमने शहद को मिला दिया है।
अब हमें इसको बिल्कुल भी पकाना नहीं है, वरना जो चाशनी है इसकी चीनी की वजह से काफ़ी हार्ड हो जाएगी और जम जाएगी। तो इसलिए आपको शहद मिलाने के तुरंत बाद गैस को बंद कर देना है। तो लीजिए gulkand जो है बन करके बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसको हम ठंडा होने देते हैं। तो gulkand जो है ठंडा हो गया है। अब यहाँ पर मैं आपको दूसरा तरीका बता देती हूँ। जब हमने गुलाब की पंखुड़ियों को चीनी के साथ मैश किया था, उसी टाइम आप इसमें सौंफ डाल दीजिए, इलायची डाल दीजिए, शहद, तीनों चीज़ें डाल करके इसको धूप में रोज़ाना रखिए कम से कम सात आठ दिन तक। तो धूप की गर्मी से धीरे धीरे चीनी मेल्ट होगी और ये नेचुरल तरीके से gulkand बन करके तैयार होता है। तो एक तरीका वो भी है, बट उसमें टाइम लग जाता है, इसमें इंस्टेंट बन जाता है। तो लीजिए हमारा gulkand बन करके तैयार है। इसको आप आराम से दो साल तक के लिए स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो रोज़ाना एक एक चम्मच इसका सेवन करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।